जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, मार्च के महीने में खरमास लगने जा रहा है। आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि मार्च के महीने में खरमास यानी मलमास कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा, और इस पूरे एक महीने में आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेंगी। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल World Best Magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, पंचांग के अनुसार सूर्य प्रत्येक राशि में पूरे एक महीने के लिए रहता है, जिसके अनुसार पूरे साल भर में बारह महीनों में बारह राशियों में सूर्य प्रवेश करता है। सूर्य का ये भ्रमण पूरे साल चलता रहता है। आपको बता दें कि हर साल दो बार खरमास लगता है। एक बार तब जब सूर्य धनु राशि में प्रवेश करते हैं और दूसरी बार जब सूर्य मीन राशि में प्रवेश करते हैं। इन दोनों ही स्थितियों में गुरु बृहस्पति निस्तेज हो जाते हैं, जबकि शास्त्रों में किसी भी शुभ कार्य के लिए बृहस्पति ग्रह का होना बहुत ही अनिवार्य बताया गया है। दोस्तों, हिंदू शास्त्रों के अनुसार मलमास या खरमास में सभी तरह के शुभ कार्य जैसे शादी, सगाई, गृह प्रवेश, नए गृह का निर्माण, ये सभी कार्य वर्जित होते हैं। इस दौरान सूर्य गुरु की राशि में रहता है, जिसके कारण गुरु का प्रभाव कम हो जाता है, जबकि शुभ और मांगलिक कार्यों के लिए गुरु का प्रबल होना अति आवश्यक है। गुरु जीवन में वैवाहिक सुख और संतान देने वाला है, इसलिए आप खरमास के दौरान कोई भी शुभ कार्य ना करें। चलिए अब जानते हैं कि खरमास कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा। तो दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार 14 मार्च 2022 की मध्य रात्रि के बाद यानी 15 मार्च 2022 की प्रातःकाल दो बजकर सैंतालीस मिनट पर सूर्य मीन राशि में प्रवेश करेगा। तो वहीं 14 अप्रैल 2022 दिन गुरुवार को सुबह दस बजकर बावन मिनट पर सूर्य मीन राशि से निकलकर मेष राशि में प्रवेश करेंगे। इसी के साथ मांगलिक कार्य दोबारा शुरू हो जाएंगे। दोस्तों, इसी के साथ 15 मार्च 2022 से लेकर 14 अप्रैल 2022 तक खरमास यानी मलमास रहेगा।
और इस बार चैत्र नवरात्रि की शुरुआत भी खरमास में हो रही है। चैत्र नवरात्रि 2 अप्रैल से प्रारंभ हो रही है, इसलिए इस बार चैत्र नवरात्रि की पूजा पाठ, कलश स्थापना सब खरमास में ही होंगे। दोस्तों, खरमास के महीनों में आपको कुछ नियमों का पालन जरूर करना चाहिए। इस पूरे महीने में आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। इस महीने कुछ ऐसे कार्य हैं जो जरूर करने चाहिए, जिनसे शुभ फल की प्राप्ति होती है, लेकिन वहीं कुछ कार्य हैं जिनको नहीं करना चाहिए। दोस्तों, खरमास का महीना दान और पुण्य का महीना होता है। मान्यता है कि इस माह में बिना किसी स्वार्थ के किए गए दान का अच्छे पुण्य प्राप्त होता है। इसलिए खरमास के महीने में जितना संभव हो ज़रूरतमंदों को दान करना चाहिए। ये महीना भगवान विष्णु और श्री कृष्ण जी की पूजा के लिए विशेष महत्व रखता है। ऐसे में आप नियमित रूप से गीता का पाठ करें, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें और श्री कृष्ण या विष्णु भगवान जी के मंत्रों का ज़्यादा से ज़्यादा जाप करें। इसके अलावा खरमास में तुलसी पूजा करने से विशेष लाभ मिलता है। आप शाम के समय तुलसी के पेड़ के सामने एक घी का दीपक जलाएं। ऐसा करने से आपके जीवन की परेशानियां कम होती हैं। दोस्तों, खरमास के दौरान रोजाना सुबह सूर्योदय से पूर्व उठना चाहिए और सूर्य को जल अर्पित करना चाहिए। मान्यता है कि इस दौरान सूर्य देव कमजोर होते हैं, ऐसे में उनकी पूजा करना शुभ माना जाता है। और खरमास के महीने में गौ सेवा भी जरूर करें। इस दौरान आप गायों का पूजन करें, उन्हें हल्दी का तिलक लगाकर गुड़ चना खिलाएं, हरा चारा खिलाएं। इससे भगवान श्री कृष्ण जी बहुत ही खुश होते हैं। इसके अलावा आपको खरमास के महीने में चारपाई का त्याग करके जमीन पर सोना चाहिए। जो लोग खरमास के नियमों का पालन कर रहे हैं उन्हें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आप इस दौरान बेड आदि में ना सोएं। ऐसा करने से सूर्य देव की कृपा होती है। और खरमास में थाली आदि में भोजन नहीं करना चाहिए। इसके अलावा इस दौरान आप किसी से लड़ाई झगड़ा आदि ना करें, झूठ ना बोलें। मान्यता है कि खरमास के दौरान किसी प्रकार के मांस मदिरा का सेवन भी नहीं करना चाहिए। दोस्तों, जिस प्रकार श्राद्ध पक्ष में नए या शुभ कार्य करना वर्जित माना जाता है, ठीक उसी प्रकार खरमास के महीने में भी कोई भी शुभ कार्य, नया कार्य या मांगलिक कार्य करना वर्जित बताया गया है।
इसके अलावा खरमास के महीने में नया घर व नई कार की खरीदारी भी नहीं करनी चाहिए। और खरमास में यदि कोई भिखारी या ज़रूरतमंद आपके दरवाजे में आता है तो उसे कभी भी खाली हाथ नहीं लौटाना चाहिए। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।